हलो दोस्तो नमस्कार आप लोग कैसे हैं उमीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे मस्त होंगे दोस्तो मस्त क्यों नहीं होंगे क्योंकि होली का जो दीन आने वाला है और आज चुका है दोस्तो तो आज जो है सम्मत जनने वाला है यानि होली का दहन हो दोस्तों मेरे जो है कैसे था होआ दहन है और वह वात वजए सामको दोस्तों मैं जब घर पे खारा था तो मैं वहां हो चुका है वह भी साम को 8 बझे तो दोस्तो। मैंने वहाँ जाकर के वीडियो वर इस क्लिब पें देख सकते हैं English तो दोस्तो आप लोगे यहां कितने बज़े में होलिया दान होता है वह मुझे कॉमेट करके जरूर बताएगा तो चलिए दोस्तो अगर यह उस समध के पास यानि हो रहा है और वहां का दिखाते तर चलिए हमारे साथ विडियो में बने रहे तो दोस्तो आइये चलते हैं उस घुशा है वह समध जल रहा है यानि हुझा दइन हो रहा है हमारे आखों के समने हमारे घर से दो धाई सो मीटर की दूरी पे है दोस्तों तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये कुट क्रिमित मध्धे बिद्याल है ठाड़ा सिम्री के परंगन में जलाया जा रहा है और ये जो है माली नगर सिम्री में परता है दोस्तों तो आप देख सकते हैं नए जवाने मे लोग किस तरह से जलाते हैं और ये जो सम्मद जल रहा है आठ वजे सामने जो कि जो प्रमप्राएं जो आचली आ रही है वो चार वजे भोड़ का दोस्तों क्योंकि होली का दान चार वजे भोड़ने हुआ था और ये जो दोस्तों उत किरिमित मद्धे विद्याल है थारा सि दहन हो रहा है दोस्तों और वो भी आठ्वज़ सांब को दोस्तों यह उसी के बगल में पानी टेंग की है दोस्तों अब देख सकते हैं और यह रोड जो है 4 रोड है और इसी चोराहे पर यह बीच्छ सरक पर होली का दहन हो रहा है आपके गाओं में कितने बज़े होली का धहन हुआ है वो मुझे कमेट करके बताईएगा क्योंकि पुराने जो परंपरा है वो चार बज़े भोड़का है लेकिन हमारे यहां आठ बज़े साम को ही जला दिया गया अब देख सकते हैं यह साम को आठ बज़े का वीडियो है दोस्तो पहले ज़वाने में जो पुराने लोग जो थे वो अच्छे से वली मनाया करते थे और अच्छे अच्छे गीत भी गाया करते थे लेकिन आज के जवाने में कोई ऐसा गीत गाने वाला नहीं है जो आपके वीडियो में खुझ दिखाई दे रहा है दोस्तो पहले के लोग के बात ही कुछ और थे मिल के होलिया मनाया करते थे खुसियां बाटा करते थे लेकिन आज के जवाना वो उस तरह का है नहीं क्योंकि बात बात में लोग लरने जगरने लगते हैं तो इसलिए होली का जो त्यों हाड है अब धीरे दूरे कम होता है तो दोस्तो वीडियो अच्छा लगें तो लाइक और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेश कर दिजिए ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुचेगी तो दोस्तो आपके गाउं में किस तरह से होली मनाया गया और होली का दहन किस टैम किया गया तो हमें कॉमेट करके जरूर बताईएगा तो दोस्तो वीडियो में बने रहने के लिए थाइंक्यू धन्यवाद